तो दोस्तों यह है अब यह पास CMF by Nothing Phone 1 जो भी मैंने लेटेस्ट परचेस की है 12 जुलाई को 1st sale में Flipkart की तो आज इसके बारे में detail में बात करेंगे तो अब जल्दी से इसको unbox भी कर लेते हैं वो जादा चमक रहे हाँ मेरा पुराना phone ना चमके गई है क्योंकि में पास Flipkart की Open Box Delivery तो उन्होंने पहले ही Unbox कर दिया और यह है Nothing का CMF phone 1 इसको साइड मेरे तेस्ट के बारे में बात करेंगे सबसे पहले box के content को देखे तो आपको Type C C Cable देखने को मिल जाती है उसके बात इधर आपको CM Ejector Tool देखने को मिल जाता है इसमें पीछे screwdriver नहीं आता वह जब आप extra case पर चीस करोगे तभी मिलेगा और last में आजाता है यह paper इसको हम side fact देते हैं हमारे काम करनी है अब आजाते हम CMF phone 1 पे अगर आप देखो मैंने blue design मंगाया है क्योंकि एक leather वीगन leather देखने को मिल जाती है बाकि black और green में नहीं था यह orange और blue में था इसलिए मैंने blue प्रेफर की है बाकि मैंने review भी देखा था जिसमें black वाले में CMF को logo वह fade होने लग गया था पर इसमें engraved leather में तो वह fade नहीं हो सकता तो मैंने यह वाला इसलिए ही prefer की है especially इसके design में थोड़ी और बात करें तो आप देख सकते हो इसमें आपको 3.5 mm jet देखने को नहीं मिलता और buttons देखो तो छोटे हैं ऐसा कोई खराब नहीं है पर ठीक है अच्छा लगता है देखने में बाकि अगर आप ध्यान से देखो न आपको camera के साथ एक ring देखने को मिल जाएगी selfie camera के साथ जो silver ring है किसी को पसंद आएगी किसी को cheap लगेगी तो वो totally आपके उपर है अच्छा इसमें कई लोगों का question था कि यह जो नीचे wheel है क्या यह hold करते बाद दिक्कत देगा अगर मैं सही बताओ तो मेरे को नहीं रहता है क्योंकि मैं phone को ऐसे पकड़ता हूँ यह मेरी finger यहां रहती है तो wheel का कोई use नहीं है left hand से भी पकड़ो तो भी wheel इदर आ जाता है मेरे को कोई दिक्कत नहीं हो रही phone hold करने में पता ही नीचल रहा है इसमें wheel है camera and performance की बात मैं आद नहीं कर रहा है क्योंकि मैं को सुभई phone मिल तो यह phone on ही नहीं होगा यह थोड़ा company ने चलाकी करती कि आप phone import export ना दरपा हो सस्ते में जैसे apple में restriction नहीं है आप आर से phone ले आदो सस्ते में तो चल जाता है पर nothing का phone same भी use करने पड़ेगी जिस country से आप ले रहे हो तो आप कह सकते हो company ने दिमाग तो लगाया है थोड़ा अब थोड़ा phone के अंदर जाके बात करते है अगर आप देखो तो इसमें चान नए wallpapers आए है जैसे nothing कोई नए phone release करता है साथ में उसके related कुछ wallpapers भी आते है ऐसा ही इसी के साथ है जैसे ही मैंने phone on किया तो में को एक नए update भी देखने को मिल गया तो उसके अवारे में भी बात कर लेते हैं आपको इसमें एक tips and feedback का section देखने को मिल जाएगा आप settings में जाओगे scroll down करोगे about phone के उपर tips and feedback देखने को मिल जाएगा वहाँ पर क्लिक करोगे आपको recommendation आएगी कि आप इस phone में क्या के features use कर सकते हो या categories में जाके भी आप देख सकते हो नीचे बाकि नीचे एक last में feedback option देखने को मिलता है गर आपको कुछ भी देना हो तो अगला है date visit हा मैंने update से पहले देखा था पर इसमें कोई date visit नहीं था तो इसको update करने पर date visit आजाता है update और day select कर सकते हो उसके recording और swipe करकी change हो जाता है और जो सबसे अच्छा feature लगा मुझे इस update में वह है pop-up view आप जैसे settings में जाओगे आपको माँ पर नीचे scroll down करके system में जाना है उसके बाद यहाँ पर pop-up view आ रहा हो अप्शन उस पर click करके expand notification को on कर देना है और इस पर click करके देख सकते हो आप यहाँ पर option आ रहा है जैसे ही आपके पास कोई notification आएगी आप उसको scroll down करके pop-up view में ख security patch देखने को मिल जाता है बागी इसमें camera improvements है वो मैं test करके बताऊँगा और नीचे थोड़ी से improvements है कि fingerprint improve हो है scrolling lag कम हो है अगर आप X use करते हो तो यही सब है अब आप देख सकते हो कि fingerprint भी अच्छे से लग रहा है कोई रिक्कत नहीं है और मैंने इसमें एक और चीज notice की जैस इसमें AMOLED screen है पर इसमें आपको AOD देख में को नहीं मिलता तो nothing के बागी phone में मिलता है आप settings में जाओगे lock screen में जाके सबसे नीचे scroll down करोगे तो वो option ही नहीं है AOD आप यह nothing phone 1 में देख सकते हो यहां पे आपको दिख रहा है पर यह इस CMF phone में नहीं है तो यह तोड़ा म battery health को health पर जाना है और नीचे आपके पास option आ जाता है custom charging mode आप इसको 70, 80, 90% पर set कर सकते हो यह feature what time से demanded था पर इन्हों ने इसमें दिया है वो सकते update में बाकी phone में भी आ जाएए next feature है AI vivid mode अगर आप जैसे camera on करते हो उपर आपको एक circle सा N लिख के आ रहा है यह natural color का है इस पर click कर गया आप इसको V कर दोगे तो यह vivid mode पर आ जाता है AI का use करके dark colors को अच्छा करता है थोड़ा enhance कर देता है तो यह AI capability है camera में तो यह बाकी phones में भी आ सकता है अभी कुछ नहीं कह सकते कि यह features आएंगे या नि अभी तो यह सिर्फ CMF phone 1 में ही है और pop-up view वाला तो मैं आपक present anti-disconnection जैसे इस पर click करोगे तो यह है कि अगर आप call को answer नहीं करते तो पांच-दस मिन में automatic cut हो जाएगी गेम में disturbance now इसके लिए feature दिया गया है तो इसको भी मैं test करके अनली वीडियो में जरूर दिखा हुआ तो आज की वीडियो में बस इतना ही था अगर आपको वीडिय आए तो लाइक शिर सबस्क्राइब जरूर करें टैंक्स फ़र वाचिंग